MANKAHI BY GURTEJ SINGH।
Railway station पर बैठा वो अपनी गाड़ी का इंतजार कर रहा था। तभी उसके फोन की बेल बजी। हेलो, हाँ हाँ माँ, बस अभी निकलने की कोशिश कर रहा हूँ, आप फिक्र मत करो। अच्छा सुनो विशाल, रात को मत निकलना तुम, सुबह की बस या गाड़ी पकड़ना। <laughs> माँ, अब बच्चा थोड़ी हूं मैं। देखो अब देर बहुत हो गई है, तुम ऐसा करो यहां से ओरछा चले जाओ, वहां तुम्हारे दादाजी के भाई रहते हैं। अरे माँ कोई बात नहीं, क्या करूंगा उनके घर जाके, बीस साल हो गए हैं, क्या सोचेंगे, इतने साल तो कभी आया नहीं। कुछ नहीं सोचता कोई, अपना खून तो अपना ही होता है। वैसे अगर चला जाएगा तो वो खुश हो जाएंगे। अच्छा ठीक है माँ, चला जाऊंगा। ओरछा में उसका बचपन बीता था। गर्मियों की छुट्टियों में वो अपने पिताजी के साथ यहां आया करता था। वहां उसकी एक छोटी चाची थी जो उसका बहुत ख्याल रखती थी, उसको बहुत प्यार करती थी। उनका घर गांव के बाहर दूर खेतों में था। घर के पास एक पीपल का पेड़ था जिसके नीचे वो खेला करते थे। उस टाइम तक गांव में बिजली नहीं पहुंची थी। खुला आंगन, ठंडी हवा, बीहड़ की जमीन, सब उसके दिल में अभी तक बसा हुआ था। विशाल काम के सिलसिले में मध्य प्रदेश आया हुआ था। आज दोपहर की उसकी ट्रेन थी, पर वो मिस हो गई। <laughs> वो दो चित में था। कभी सोचता कि यहीं स्टेशन पर रेस्ट कर ले, सुबह की गाड़ी पकड़कर वापस घर लौट जाएगा, और कभी सोचता कि चलो ओरछा चलते हैं। <laughs> तो फिर अचानक उसने फैसला किया कि आज आज रात वो अपने गांव जाएगा, चाची के पास, अपने दादाजी को मिलने इतने सालों बाद। अचानक से घिरे बादलों ने दिन की बड़ी गर्मी पर लगाम लगा दी थी। तारे काले बादलों में छिप गए थे। चांद भी आराम से कहीं छिप गया था। अब रात के साढ़े ग्यारह बज गए थे। उसकी ट्रेन स्टेशन पर आई। अपने बैग को कंधों पर लटका वो ट्रेन में चढ़ गया। एक अजीब सा सन्नाटा सारे डिब्बे में पसरा हुआ था। आधे से ज्यादा सवारियां सो चुकी थी। वो चुपचाप सिंगल विंडो वाली सीट पर बैठ गया। सारे डिब्बे की खिड़कियां बंद थी क्योंकि रास्ते में चंबल का बीहड़ आने वाला था। बीहड़ की गुमनाम कहानियां आज भी लोगों के जहन में घूमती हैं।
खुली खिड़की से वो बाहर आसमान के सीने पर लेटती आसमानी बिजली को देख रहा था। बाहर अंधेरे में गिरती बारिश की बूंदें और बीहड़ में गूंजती आवाज मानो आज शमशान के सन्नाटे को भी। अचानक से ट्रेन की सारी लाइटें बंद हो गई और फिर अचानक एक लाइट फड़फड़ाने लगी। दौड़ती ट्रेन अब हवा के साथ एक मुकाबला कर रही थी। विशाल फोन पर साथ साथ फॉलो कर रहा था कि उसकी ट्रेन कहां पहुंची है। रात का पौने दो बज गया था। ट्रेन एक स्टेशन पर रुकी। विशाल ने सर बाहर निकालकर देखा तो उसका स्टेशन आ गया था। वह झट से नीचे उतर गया। इस स्टेशन पर सिर्फ वही अकेला यात्री उतरा था। सारा स्टेशन अंधेरे में लिपटा हुआ था। प्लेटफॉर्म पर बस एक ट्यूबलाइट पता नहीं कब से फड़फड़ा रही थी। टिकट खिड़की पर एक बाबू नींद में ऊँघ रहा था। अब वो क्या करे? इतनी रात को घर जाए या सुबह निकले? यहां तो कोई सवारी भी नहीं मिलेगी इसको। दूर बीहड़ों में से गीदड़ों की आवाजें आ रही थी। स्टेशन से बाहर आया तो वहां एक रिक्शा खड़ा था। उसने सोए हुए आदमी को उठाया। भैया, दीवान चंद जी के यहां जाना है, चलोगे? उस आदमी ने कुछ नहीं बोला, बस उसे ध्यान से एक टक देखने लगा। चलोगे? हाँ, लेकिन मैं बाहर पीपल के पास उतार दूंगा। ओके, चलो। कच्चे रास्ते से डगमगाता हुआ रिक्शा उसको लेकर चल पड़ा था। रास्ते में दूर दूर तक कोई रोशनी नहीं दिखाई पड़ रही थी, बस अंधेरा और अंधेरा ही था। विशाल ने रिक्शे वाले को कहा, भैया क्या अभी भी इस गांव में लाइट नहीं आई क्या? किस जमाने की बात कर रहे हो? जमाना क्या, मैं अभी की बात कर रहा हूं। नहीं, वो मौसम खराब है ना, इसलिए बिजली चली गई है लगता। गांव में तो ऐसा ही होता है ना, और जहां तुम। इतना बोल वो चुप हो गया। फिर दोनों की कोई बात नहीं हुई। कुछ देर बाद वो उसको पीपल के पेड़ के नीचे उतार कर चला गया। उस पीपल के नीचे एक दिया जल रहा था। वहां पे कुछ फटी हुई, कुछ खंडित मूर्तियां और तस्वीरें पड़ी थी। विशाल बहुत एक्साइटेड था कि इतने सालों बाद वो अपने दादाजी के घर आया है। वो अपनी प्यारी छोटी चाची को इतने सालों बाद मिलेगा।
उसे अंधेरे में दूर घर का दरवाजा दिखाई पड़ा। वो दबे कदमों के साथ घर की ओर चल दिया। उसने घर का दरवाजा खटखटाया, कोई नहीं आया। उसने फिर खटखटाया। फिर कुछ देर बाद आवाज आई, रुको विशाल, अभी आई। विशाल हैरान था कि उनको कैसे पता मैं आया हूं। तभी उसकी चाची ने दरवाजा खोला। उसके हाथ में मध्यम सी रोशनी जलती एक लालटेन पकड़ी थी। चाची को प्रणाम करते विशाल ने कहा, चाची आपको कैसे पता चला कि मैं हूं? <laughs> चाची हूं तुम्हारी, तुम्हारे खटखटाने के अंदाज से पहचान लिया। अच्छा, पर मैं तो इतने सालों बाद आया हूं। जब मर्जी आओ मैं तुम्हें पहचान लूंगी। आंगन में घुप अंधेरा था। उसकी बुआ कुर्सी पर बैठी हुई थी। पास में उसके चाचा भी खड़े हुए थे। विशाल ने सबको नमस्ते की और पास ही खाट पर बैठ गया। चाची ने हंसते हुए कहा, इतने सालों बाद आए हो, अब मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी। बीच में बुआ बोल उठी, हां अब इसको यहीं रख लेना है हमारे पास। विशाल ने कहा, <laughs> कोई बात नहीं, फिर आऊंगा ना। दादाजी दिखाई नहीं पड़ रहे। चाची ने कहा, वो अंदर है, सामने कमरे में। विशाल उठकर जाने लगा तो चाची ने कहा, वो सोए हुए हैं, लो पहले पानी पी लो, बाद में मिल लेना। कुछ देर वो उसके लिए एक गिलास लेकर आई। जैसे विशाल पानी पीने लगा उसको एक अजीब सी स्मेल आई, जैसे कि वो। इतने में उसकी दादी अंदर वाले कमरे से बाहर आई। विशाल ने जैसे ही उठकर उसको प्रणाम किया तो उसके होश उड़ गए। उसके मुंह से जुबान नहीं निकली। फिर उसने चोरी से अपनी बुआ, चाचा और चाची को देखा तो सबके पांव उल्टे थे। उसकी धड़कन तेज तेज दौड़ने लगी। उसने नजर ऊपर उठाई तो सबके चेहरे गले हुए थे और वो स्केरी सी स्माइल के साथ उसको देख रहे थे। तभी बिजली कड़कड़ाई। उसने देखा कि सामने कमरे में उसके दादा का कटा हुआ शव पड़ा था। चाची ने कहा, अब तुमको यहीं रहना है विशाल, अंदर जाकर आराम कर लो। विशाल की जोरदार चीख निकल गई। वो बाहर की ओर दौड़ पड़ा। उसकी चाची भी उसके पीछे दौड़ पड़ी। विशाल ने पीछे मुड़कर नहीं देखा, बस उसकी चाची की आवाज उसको सुनाई पड़ रही थी। रुको विशाल, बात सुनो, यहीं रुको, यहीं रहो, अब तुम्हें यहीं रहना है। अंधेरे में उसे कुछ नहीं पता कि वो कहां किस ओर दौड़ रहा है। बाहर वो कुछ दूर चलकर बेहोश होकर गिर गया। जब सुबह उसकी आंख खुली तो कुछ लोग उसके आसपास खड़े थे। सूर्य निकल चुका था। एक आदमी ने उसे कहा, भाई साहब क्या हुआ है, कहाँ आए थे आप? जी दीवान चंद जी के यहां। सभी लोग उसे गौर से देखने लगे। विशाल ने उनको रात वाली सारी बात बताई। वो आदमी बोल उठा, तुम पागल तो नहीं हो गए? वहां तो कोई दिन की रोशनी में नहीं जाता और तुम आधी रात को वहां चले गए। क्यों, ऐसा क्या है वहां? आज से पांच साल पहले किसी ने उस घर पे हमला कर दिया था। दीवान चंद जी को काट कर फेंक दिया और बाकी परिवार के लोगों को सांस दबाकर मार दिया था। उनका घर गांव से बाहर था तो किसी को पता नहीं चला। उनकी लाशें वहां पड़ी पड़ी गल गई थी। तब से वहां कोई नहीं जाता। लोगों को उस घर में से आत्माएं दिखाई पड़ती हैं, परछाइयां घूमती फिरती दिखाई देती हैं उस घर में। विशाल के होश उड़ गए थे। इतने में विशाल के फोन की बेल बजी। उसकी मां की कॉल थी। हाँ बेटा, कहां था? अपने चाचा जी के यहां? हाँ हाँ मां, कैसा रहा वहां? अब वो क्या बताए कि कल रात उसके साथ क्या हुआ था। इतना कहकर उसने फोन काट दिया। मां, घर आके बात करता हूं। गांव वालों की बात सुन के उसके होश फिर से उड़ गए थे। उसे समझ नहीं लग रहा था कि अब वो क्या करे।
तो ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। और हां, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं या आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा लीजिएगा। अच्छा लगेगा आपको भी और मुझे भी।